नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। पाकिस्तान की राजनीति में हत्या का इतिहास काफी पुराना है। Shahbaz Sharif सरकार के खिलाफ long march निकाल रहे पाकिस्तान के पूर्व पीएम Imran Khan एक हमले में बाल-बाल बच गए। हमलावरों ने उनके container पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई। विभिन्न मीडिया रिपोर्टों में एक गोली उनके पैर में लगने की बात कही जा रही है। long march लेकर इस्लामाबाद की ओर बढ़ रहे खान पर गुजरांवाला के अल्लाहवाला चौक पर हमला किया गया। एक शख्स ने उनके container पर उस वक्त फायरिंग की जब वो समर्थकों को संबोधित कर रहे थे। बाल बाल कैसे बचे Imran Khan? कौन है इमरान की जान का दुश्मन? क्या पाकिस्तान में शुरू हुई जंग? अजहर अब्बास नाम के एक शख्स ने टीवी पर दिखाए जा रहे वीडियो को ट्वीट किया जिसमें Imran Khan को लंगड़ाते हुए आगे बढ़ते देखा जा सकता है। उनके आसपास कुछ लोग उन्हें सहारा देते देखे जा सकते हैं। साथ ही ट्वीट में घायल पीटीआई नेता फैजल जावेद भी दिख रहे हैं। गोलीबारी की आवाज से रैली में हड़कंप मच गया और कई लोग घायल हो गए, क्योंकि हमलावर ने container के नीचे से ऊपर की ओर फायरिंग की थी, इसलिए गोलियां पीटीआई नेताओं के पैर में लगी। खबरों के मुताबिक Imran Khan के पैर में गोली लगी, जिसके बाद उन्हें बुलेट प्रूफ कार में अस्पताल ले जाया गया। फिलहाल हमलावर को गिरफ्तार कर लिया गया है। उसका नाम फैजल भट्ट पता चला है। क्यों हमला किया गया, जब ये फैजल से पूछा गया तो उसका बयान सुनकर सब चौंक गए। पहले आप ये वीडियो देखिए।
ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ? ਤੂੰ ਸਹੀ ਕੀਤਾ?
ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਡਾਊਟ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਂਦਾ। ਬਸ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਮੈਂ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਬਚ ਗਿਆ।
ਦੁੱਖ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਚ ਗਿਆ?
ਹਾਂਜੀ, ਬਸ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਸੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ।
ਕਿਉਂ? ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੀ ਦੱਸ ਕੇ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ?
ਸਰ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸਦੀ ਚੌਦ੍ਹਵੀਂ ਦਾ ਨਬੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਮੰਨੋ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਪੈਗਾਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਾ ਕੌਮ ਚ ਨਿਕਲ ਕੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਪੈਗਾਮ।
ਹੂੰ।
ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਮੀਰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਨਬੀ ਬਣਾ। ਮੇਰਾ ਨਬੀ, ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਉਹ ਹੀ ਨੇ। ਮੇਰੀ ਕਲਮ ਟੁੱਟ ਗਈ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤਰੋੜ ਦਿੱਤੀ ਕਲਮ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਨਬੂਵਤ ਲਈ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਮੋਹਰ ਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਬਸ ਨਬੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਸਦੀ ਚੌਦ੍ਹਵੀਂ ਦਾ ਮੁਜੱਦਦ ਆਜ਼ਮ?
ਹੂੰ।
ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। ਬਸ ਇਹ ਗੱਲ ਮੇਰੇ, ਮੇਰੇ ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ ਵੀ ਬਿਆਨ ਨੇ ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, Imran Khan ਦੇ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਬੋਲੇ ਹੋਏ ਲਫ਼ਜ਼।
ਕਿਹਦੇ ਬਿਆਨ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਬੀ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਨਾ?
ਨਹੀਂ ਸਰ, ਉਂਝ ਵੈਸੇ
ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕੀਤਾ?
ਵੈਸੇ ਫੋਨ ਤੇ ਵੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਂਝ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛਦਾ, ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਬਿਲਫਰਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਲਈ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਯਾਰ ਫਲਾਣੀ ਜਗ੍ਹਾ।
फैजल का कहना है कि उसका मकसद Imran Khan की जान लेना था, लेकिन वो बच गए। वो लगातार जनता को गुमराह कर रहे थे, इसलिए उससे ये सब देखा नहीं गया। अजान होती थी तो यहाँ ये लोग डेक बजाकर शोर करते थे। मुझे ये सब चीज़ अच्छी नहीं लगी। मैंने इमरान को मारने का प्लान उसी दिन बना लिया था जब आज़ादी मार्च शुरू हुई। इस प्लान में मैं अकेला था। मैं बाइक लेकर आया था और उसे अपने मामा की दुकान पर खड़ी कर दी थी। हमलावर से जब पूछा गया कि क्या उसने सही किया, इस पर उसका कहना था कि हाँ, मुझे मौका मिला तो फिर करूंगा। मुझे एक ही बात का दुख है कि ये यानी Imran Khan बच गया, मेरा मकसद पूरा नहीं हो सका। जब हमलावर से पूछा गया कि आखिर वो इमरान को मारना क्यों चाहता है, इस पर उसने कहा इमरान ने अपनी तुलना पैगंबर मोहम्मद से की थी। इमरान ने कहा था कि जिस तरह पैगंबर मोहम्मद ने अपनी आवाम को पैगाम दिया, मैं भी उसी तरह आपको पैगाम दे रहा हूं। यानी वो अपनी तुलना नबी से कर रहा है। मेरा ज़मीर नहीं मानता कि मैं उसकी बात को बर्दाश्त करूं। क्या सच में ये Imran Khan को मारना चाहता था? ये फैजल के बहाने कोई और था जिसका नाम छुपाया जा रहा है? ऐसे कई सवाल उठ रहे हैं। पीटीआई के फारूक हबीब ने फायरिंग में पार्टी प्रमुख Imran Khan के घायल होने की पुष्टि की। इमरान के container के पास फायरिंग में पीटीआई नेता फैजल जावेद भी घायल हुए। पीटीआई के विरोध का मार्च गुरुवार को सातवां दिन था। Imran Khan पर इस हमले के बाद पाकिस्तान की राजनीति में एक बार फिर से खूनी खेल की आशंका जताई जा रही है। पाकिस्तान की पूर्व पीएम बेनजीर भुट्टो पर भी इसी तरह एक रैली में आत्मघाती हमला हुआ था, जिसमें वो बुरी तरह जख्मी हुई थी और उनकी मौत हो गई थी। लेकिन आखिर क्यों मारने की साजिश रची जा रही है इमरान के खिलाफ? क्या Shahbaz Sharif या आर्मी इमरान के पीछे है? ये सवाल उठता उससे पहले ही Shahbaz Sharif ने अपना रिएक्शन दे दिया। प्रधानमंत्री Shahbaz Sharif ने वजीराबाद में हुई गोलीबारी की घटना की कड़ी निंदा की। पाकिस्तान सरकार के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट के एक ही ट्वीट के अनुसार उन्होंने गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह को आईजीपी और मुख्य सचिव पंजाब से घटना पर तत्काल रिपोर्ट लेने का निर्देश दिया। इसके अलावा Shahbaz Sharif ने होने वाली अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस स्थगित कर दी। इमरान ने 28 अक्टूबर को Shahbaz Sharif सरकार के इस्तीफे और जल्द से जल्द जनरल इलेक्शन की मांग को लेकर long march शुरू किया था। इस long march के शुरू होने के बाद अलग-अलग वजहों से एक महिला पत्रकार समेत तीन लोगों की मौत हो चुकी है। इमरान से पहले 27 दिसंबर 2007 को पूर्व प्रधानमंत्री बेनजीर भुट्टो पर भी ऐसा ही हमला हुआ था जिसमें उनकी मौत हो गई थी। भुट्टो तब रावलपिंडी से एक रैली करके लौट रही थी, तभी हमलावर उनके पास आया और उनकी गोली मारकर हत्या कर दी थी। इसके बाद हमलावर ने खुद को भी बम से उड़ा लिया था। बता दें कि बेनजीर भुट्टो दो बार पाकिस्तान की प्रधानमंत्री बनी थी, लेकिन कभी भी अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर सकी। बेनजीर के बेटे बिलावल भुट्टो इस समय शहबाज सरकार में विदेश मंत्री हैं। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर ने गुरुवार को दावा किया कि पार्टी अध्यक्ष Imran Khan को संदेह है कि उनकी हत्या के प्रयास के पीछे प्रधानमंत्री Shahbaz Sharif, गृह मंत्री राणा सनाउल्लाह और एक सीनियर मिलिट्री ऑफिसर अधिकारी का हाथ है। जी हां, इमरान पर हमला करने वाले शख्स ने अपने कबूलनामा में जो कहा वो काफी ज्यादा अजीब है। उसने कहा है कि उधर अजान हो रही थी, इधर ये लोग डेक बजाकर शोर कर रहे थे। इस चीज को मेरे ज़मीर ने अच्छा नहीं माना, फिर फैसला कर लिया कि मुझे अब इसे छोड़ना नहीं है। लेकिन अगर इस व्यक्ति ने सिर्फ इस बात को लेकर इमरान पर हमला किया है क्योंकि उसकी रैली के शोर से अजान में खलल हो रही थी, तो इससे पता चलता है कि पाकिस्तान में मजहबी कट्टरपन किस लेवल तक पहुंच चुका है। दूसरा अहम मसला ये भी है कि हो सकता है कि ये बयान सुनियोजित हो और असली हमलावर को बचाने और इस मामले की जांच का रुख मोड़ने के लिए हमलावर से ये बयान दिलवाया गया हो, ताकि इस हमले के असली गुनहगार सामने ना आ सके। बता दें कि पिछले दिनों पाकिस्तान के चुनाव आयोग ने Imran Khan के खिलाफ एक बड़ा फैसला सुनाया था। इस फैसले में उन्हें विदेशी यात्राओं के दौरान मिले तोहफे को नियमों के खिलाफ बेचने और इससे फायदा कमाया था। इस फैसले के बाद पाकिस्तान के चुनाव आयोग ने कहा था कि अब Imran Khan की संसद की सदस्यता रद्द हो जाएगी और वो अगले पांच साल तक कोई चुनाव नहीं लड़ पाएंगे। इमरान ने इस फैसले को राजनीति से प्रेरित करार दिया था और ऐलान किया था कि मुल्क में जल्द आम चुनाव की मांग को लेकर वो जनता के बीच जाएंगे और आजादी मार्च निकालेंगे। पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री Imran Khan पर हुए जानलेवा हमले के बाद भारत में भी सियासत तेज हो गई है। बीजेपी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने Imran Khan के बहाने देश के विपक्षी नेताओं पर हमला बोला है। मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि Imran Khan पर पाकिस्तान में हमला हुआ, इससे पता लगता है कि पाकिस्तान की जमीन सुरक्षित नहीं है। उन्होंने आगे कहा कि भारत में मुसलमान ज्यादा सुरक्षित है। खैर, भारत और पाकिस्तान में तो फर्क बहुत है, लेकिन जिस तरह से पाकिस्तान के हालात दिख रहे हैं उसे लग रहा है कि गृह युद्ध जल्द शुरू होने वाला है। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।